कर्नाटक के मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी शुक्रवार को बहुमत परीक्षण का सामना करेंगे और ऐसी उम्मीद है कि राज्य में 10 दिनों की राजनीतिक अस्थिरता का अंत हो जाएगा। जद एस कांग्रेस बसपा गठबंधन के नेता कुमारस्वामी ने बुधवार को विपक्ष के तमाम बड़े नेताओं की मौजूदगी में मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। कांग्रेस के 78 विधायक हैं जबकि कुमारस्वामी की जद एस के 36 और बसपा का एक विधायक है। गठबंधन ने के BJP के एकमात्र विधायक और एक निर्दलीय विधायक के समर्थन का भी दावा किया है। शुक्रवार को विधानसभा की कार्यवाही दोपहर बारह दशमलव एक पाँच बजे शुरू होगी और दोपहर दो बजे मुख्यमंत्री कुमारस्वामी सदन में विश्वास मत प्रस्ताव पेश करेंगे। उप मुख्यमंत्री जी परमेश्वर ने गुरुवार को कहा कि गठबंधन को मुख्यमंत्री के रूप में जदएस नेता के कार्यकाल पर अभी चर्चा करनी है। जब उनसे यह पूछा गया कि क्या कुमारस्वामी पूरे पाँच वर्ष के कार्यकाल के लिए मुख्यमंत्री बने रहेंगे, तो उन्होंने इसके जवाब में कहा, हमने अभी तक इन पर चर्चा नहीं की है। कुमारस्वामी ने दो सीटों पर जीत दर्ज की थी। BJP के बी एस येदियुरप्पा ने 17 मई को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी, लेकिन सदन में विश्वास मत हासिल करने से पहले ही उन्होंने इस्तीफा देने की घोषणा कर दी थी। शपथ लेने के बाद कुमारस्वामी ने विश्वास मत हासिल किए जाने के बारे में विश्वास जताया था, लेकिन उन्होंने आशंका भी जताई थी कि उनकी सरकार को गिराने के लिए BJP ऑपरेशन कमल दोहराने का प्रयास कर सकती है। ऑपरेशन कमल या ऑपरेशन लोटस नाम के शब्द 2008 में उस वक्त इस्तेमाल किए गए थे जब BJP के प्रदेश अध्यक्ष बी एस येदियुरप्पा ने मुख्यमंत्री पद संभाला था। पार्टी को साधारण बहुमत के लिए तीन विधायकों की दरकार थी। ऑपरेशन कमल के तहत कांग्रेस और जदएस के कुछ विधायकों को BJP में शामिल होने के लिए राजी किया गया था। कांग्रेस और जेडीएस ने विश्वास मत के लिए एहतियातन अपने विधायकों को होटल और रिजॉर्ट में ठहराया हुआ है। कांग्रेस के विधायक डोमलूर के हिल्टन एम्बेसी गोल्फ लिंक्स में हैं, जबकि जेडीएस के विधायक बेंगलुरु सिटी के प्रेस्टीज गोल्फ रिजॉर्ट में रुके हैं। उनसे कहा गया था कि वे विधानसभा की अपनी सदस्यता छोड़कर फिर से चुनाव लड़ें। उनके इस्तीफे की वजह से विश्वास मत के दौरान जीत के लिए जरूरी संख्या कम हो गई थी और फिर येदियुरप्पा विश्वास मत जीत गए थे। BJP ने विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए आज अपने वरिष्ठ नेता और पांच बार के विधायक एस सुरेश कुमार को उतारा है। कांग्रेस के रमेश कुमार ने सत्तारूढ़ गठबंधन के उम्मीदवार के रूप में इस पद के लिए अपना नामांकन भरा। BJP उम्मीदवार ने कहा, संख्या बल और कई अन्य कारकों के आधार पर हमारी पार्टी के नेताओं को विश्वास है कि मैं जीतूंगा।
इसी विश्वास के साथ मैंने नामांकन दाखिल किया है। यह पूछने पर कि BJP के केवल 104 विधायक हैं तो ऐसे में उनके जीतने की संभावना क्या है, सुरेश कुमार ने कहा, मैंने नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। शुक्रवार की दोपहर सवा बारह बजे चुनाव है। चुनाव के बाद आपको पता चल जाएगा। कांग्रेस विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने गठबंधन उम्मीदवार की जीत के बारे में विश्वास जताया। उन्होंने कहा, मुझे पता चला है कि BJP ने भी नामांकन दाखिल किया है। मुझे उम्मीद है वे नामांकन वापस ले लेंगे। यदि चुनाव होता है तो रमेश कुमार की जीत निश्चित है। हालांकि कुमारस्वामी के विश्वास मत हासिल करने की संभावना है और उनके लिए मंत्रिमंडल का विस्तार मुश्किल साबित होने वाला है। ऐसा बताया जा रहा है कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता डी के शिवकुमार उप मुख्यमंत्री पद के लिए उनकी अनदेखी किए जाने से खुश नहीं है। पार्टी ने दलित चेहरा जी परमेश्वर को उप मुख्यमंत्री बनाया है। शिवकुमार ने कहा था, क्या यह उन लोगों के लिए एक समान है जो एक सीट जीते हैं और या जो राज्य जीते हैं? मैं संन्यास लेने के लिए राजनीति में नहीं आया हूँ। मैं शतरंज खेलूंगा, फुटबॉल नहीं।